नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi. Spectrum modern history की एक और वीडियो के बारे में आपसे बात करूंगा। यहाँ पे यहाँ पे बात करेंगे second world war, nationalistic response के बारे में, गवर्नमेंट का एटीट्यूड, कांग्रेस मिनिस्ट्रीज का रेजिग्नेशन, कब, जब आपका सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया, सेकेंड वर्ल्ड वॉर किस तरीके से शुरू हुआ। तो भैया CONGRESS OFFER TO VICEROY, मतलब कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया उसके बाद ब्रिटेन ने डिक्लेयर किया कि इंडिया वर्ल्ड वॉर में अलाइड पावर्स की तरफ से। तो कांग्रेस ने यहाँ पे वाइसरॉय को क्या ऑफर दिया, किस क्या चीज में ऑफर, कि भाई वाइसरॉय को इंडियन नेशनल कांग्रेस ने बोला कि हम आपको अलाइड पावर्स के अगेंस्ट वॉर में सपोर्ट करेंगे, बशर्ते आप हमको सेल्फ गवर्नमेंट या फिर आप हमारे लिए एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट इमीडिएटली बनाने का प्लान करिए। कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग ने वर्धा में क्या कहा, गवर्नमेंट का क्या एटीट्यूड था कांग्रेस की डिमांड्स की तरफ। कांग्रेस को जब एंड में ये लगा कि भाई ये अंग्रेज हमको कुछ देने वाले नहीं है, तो कांग्रेस मिनिस्ट्रीज ने रिजाइन कर दिया। गवर्नमेंट का हिडन एजेंडा क्या था, यानी गवर्नमेंट कांग्रेस के साथ बातचीत भी कर रही थी और कांग्रेस को कुछ देना नहीं चाहती थी किसी भी प्रकार का, वो कोई भी आप कह सकते हो कि रिलैक्सेशन एडमिनिस्ट्रेशन के मामले में गवर्नमेंट कांग्रेस को नहीं देना चाहती थी। इमीडिएट मास सत्याग्रह पे गांधी जी का और बाकी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर्स हैं उनका क्या बोलना था, कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने रामगढ़ में क्या रेजोल्यूशन दिया, और फाइनली मुस्लिम लीग का ये जो पाकिस्तान रेजोल्यूशन था, इन सब चीजों को हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। तो भैया 1 सितंबर 1939 को सारा प्रॉब्लम शुरू हुई। जर्मनी ने कर दिया पोलैंड को अटैक और this was the initiating movement of second world war. 3 सितंबर 1939 को ब्रिटेन ने बोला कि भाई जर्मनी ने पोलैंड को अटैक कर दिया है तो we are at war with Germany. और जब ब्रिटेन ने बोला that we are at war with Germany, उसी समय पे ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यह भी बोल दिया कि इंडिया भी इस वॉर में किसके अगेंस्ट है, जर्मनी के अगेंस्ट है। तो ब्रिटेन ने अपनी साइड पे इंडिया को मिला लिया। ब्रिटेन की जो साइड थी वो अलाइड पावर्स की साइड थी और इंडिया अलाइड पावर्स की तरफ हो गया। अब भाई ये जो एक्शन था ना ब्रिटेन का कि बिना इंडिया के लीडर्स से डिस्कस किए हुए यूनिलैटरल एक्शन के थ्रू आपने इंडिया को वॉर में पार्टी बना दिया, ये इंडियंस को पसंद नहीं आया। कहीं ना कहीं दोस्तों जो कांग्रेस मेंबर्स थे उनको फासिज्म की फिलॉसफी, नाजिज्म की फिलॉसफी, इंपीरियलिज्म और मिलिट्रिज्म की फिलॉसफी नहीं पसंद आती थी। ये जो फासिज्म, नाजिज्म, ये कहाँ का है? ये भाई उस समय पे इटली और जर्मनी की पॉलिसीज हुआ करती थी। मिलिट्रिज्म, इंपीरियलिज्म तो अंग्रेज भी करते थे, बट कहीं ना कहीं जर्मनी और इटली उस समय पे जो कर रहा था ये कांग्रेस को पसंद नहीं आता। तो कांग्रेस कहीं ना कहीं सपोर्ट करना चाहती थी ब्रिटिश सरकार को, लेकिन कांग्रेस ने बोला कि भैया हम आपका सपोर्ट तब करेंगे जब आप हमारी दो कंडीशन मानोगे। क्या कंडीशन रखी गई कि जब ये वॉर खत्म होगा उसके बाद आप एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाएंगे और वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली फ्री इंडिया का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर तैयार करेगी। उसके बाद दूसरा क्या बोला कि भैया इमीडिएटली आप कोई जेन्युइनली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को सेंटर में बनाइए ताकि वो कुछ तो स्टार्ट में कर सके। मतलब इमीडिएटली सबसे पहले तो आप सेंटर में एक जेन्युइनली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को बनाइए, ओके। साथ साथ आप ये बोलिए कि वॉर खत्म होने के बाद आप एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाएंगे जो फ्री इंडिया का एक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर बनाएगी। सोचिए फ्री इंडिया।
इस ऑफर को लॉर्ड लिनलिथगो, जो कि उस समय वाइसरॉय थे, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। कांग्रेस ने बोला कि अगर आपको देश के लोगों का भरोसा जीतना है तो ये तो आपको मानना ही पड़ेगा। यहाँ पे आगे डेडलॉक की सिचुएशन, इस डेडलॉक की सिचुएशन को देखते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। मेरे द्वारा बनेगी और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के मेंबर भी बन सकते हैं। आपको मेरी कुछ एक्स्ट्रा वीडियोस मिल जाएंगी, मेरी हेल्प भी हो जाएगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट्स का जवाब दूंगा। Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। तो भैया अंग्रेजों के खिलाफ यहाँ पे क्या पॉइंट लेना है, इसके लिए कांग्रेस वर्किंग कमेटी की एक मीटिंग हुई वर्धा में। ऑफिशियल कांग्रेस पोजीशन को डिसाइड करने के लिए जब भी किसी इंपॉर्टेंट इशू पे कांग्रेस को बातचीत करनी होती थी, कुछ डिसीजन लेना होता था, तो सेशन बुलाया जाता था कांग्रेस वर्किंग कमेटी का। कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग हुई और बातचीत किस बात पे हो रही थी? इस बात पे हो रही थी कि जो अंग्रेजों ने हमको वॉर में मिला लिया, ये सही है या गलत है। अब यहाँ पे कांग्रेस के अंदर अलग-अलग लोगों के अलग-अलग रिस्पॉन्सेस थे। गांधी जी ब्रिटेन के सपोर्ट में थे। गांधी जी चाहते थे कि ये जो फैसिस्ट आइडियोलॉजी है ये दुनिया से खत्म हो जाए। इस फैसिस्ट आइडियोलॉजी के अगेंस्ट एलाइड पावर्स लड़ रहे थे, तो गांधी जी ने बोला कि भाई मैं तो ब्रिटेन में, ब्रिटेन को सपोर्ट करूंगा इस वॉर में। कहीं ना कहीं गांधी जी ने बोला कि जो वेस्टर्न यूरोप की कंट्रीज हैं, ब्रिटेन, फ्रांस, ये डेमोक्रेटिक नेशंस हैं और ये जो नाजीज हैं और फैसिस्ट हैं ये बिल्कुल ही टोटलिटेरियन एम्पायर है। तो भाई हम तो डेमोक्रेसी की तरफ ही जाएंगे और ब्रिटेन को यहाँ पे अपोज करना सही नहीं है। लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पे एक और ग्रुप निकल के आ रहा है, सुभाष चंद्र बोस और दूसरे सोशलिस्ट का। सुभाष चंद्र बोस और दूसरे सोशलिस्ट जैसे कि आचार्य नरेंद्र देव जी और जयप्रकाश नारायण जी, इनको भाई कांग्रेस ने इनवाइट किया था वर्धा की मीटिंग में। वैसे तो देखा जाए तो सुभाष चंद्र बोस अब तक अब कांग्रेस के मेंबर रहे नहीं थे, आपको पता ही है कि त्रिपुरी सेशन और हरिपुरा सेशन के बाद क्या हुआ। तो यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जी, आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण जो कि सोशलिस्ट फिलोसफी रखे थे, इनको वर्धा मीटिंग में बुलाया गया। इन्होंने बोला कि भैया हमें किसी भी प्रकार की कोई सिंपैथी नहीं है ब्रिटेन के साथ। इनका क्या ओपिनियन है कि देखिए वॉर दोनों साइड पे इंपीरियलिस्ट के द्वारा लड़ा जा रहा है, यानी ये जो दोनों पावर्स हैं ये इंपीरियलिज्म है। अगर जर्मनी अपनी कंट्री में इंपीरियलिज्म कर रही है, कॉलोनीज बना रही है, तो ब्रिटेन इंडिया में आके क्या कर रहे हैं, ये भी तो अपनी कॉलोनी बना रहे हैं। तो इन लोगों ने बोला कि भाई हम किस बेसिस पे इनका सपोर्ट करें, ब्रिटेन का सपोर्ट, ये कहाँ की डेमोक्रेसी है, जब ये इंडिया को ही आज़ादी नहीं दे रहे तो किस बात की डेमोक्रेसी। तो यहाँ पे सोशलिस्ट का ये बोलना था कि ये तो बेस्ट टाइम है, ब्रिटेन जब वहां पे बिजी है, हमें एक full fledged civil disobedience movement launch कर देना चाहिए और ब्रिटेन से फ्रीडम छीन लेनी चाहिए। तो एक तो गांधी, एक तरफ गांधी जी हैं वो बोल रहे हैं मैं ब्रिटेन के खिलाफ नहीं जाऊंगा, दूसरी तरफ सुभाष चंद्र बोस साहब, जयप्रकाश नारायण जी, आचार्य नरेंद्र देव, ये वो ऐसे सोशलिस्ट हैं जो कह रहे हैं कि नहीं भाई ब्रिटेन के अगेंस्ट लड़ो, यही समय है।
यहाँ पे एक नॉवल व्यू पॉइंट निकल के आया जवाहरलाल नेहरू जी का, और जवाहरलाल नेहरू जी का नॉवल व्यू पॉइंट बताता है कि उस समय पे Jawaharlal Nehru ji as a leader कितने मैच्योर हो चुके थे। जवाहरलाल नेहरू जी डेमोक्रेटिक वैल्यूज और फासिज्म के बीच को समझते थे, बट कहीं ना कहीं जवाहरलाल नेहरू जी दोनों साइड्स की तरफ नहीं थे। जवाहरलाल नेहरू जी ने बोला कि देखिए ये बात तो सही है कि ब्रिटेन, फ्रांस और पोलैंड ये सब मिलके जर्मनी और इटली के अगेंस्ट लड़ रहे हैं तो सही है भाई, ठीक है, कहीं ना कहीं ब्रिटेन, फ्रांस और पोलैंड दोनों सही है, जस्टिस ब्रिटेन, फ्रांस और पोलैंड की तरफ है। क्यों? क्योंकि ये डेमोक्रेसीज हैं और जर्मनी और इटली ये डेमोक्रेसी नहीं है, फासिलिस्ट आइडियोलॉजी वाले देश हैं। बट बात दोस्तों ये है कि कहीं ना कहीं जवाहरलाल नेहरू का ये मानना था कि ये जो वर्ल्ड वॉर टू हो रहा है ना, ये वर्ल्ड वॉर वन की कंडीशंस जो पैदा हुई, वर्ल्ड वॉर वन के खत्म होने पे जो कंडीशंस पैदा हुई उसकी वजह से ही हो रहा है। और यहाँ पे कैपिटलिज्म को रिस्पॉन्सिबल माना किसने? सुभाष चंद्र, ये जवाहरलाल नेहरू जी ने। जवाहरलाल नेहरू जी ने बोला कि भैया जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म हुआ तो प्रथम विश्व युद्ध के खत्म होने के बाद ये जो विनिंग पावर्स थी जैसे कि ब्रिटेन और फ्रांस, इन्होंने दुनिया भर में अपनी इंडस्ट्रीज को सेटअप करना शुरू कर दिया। जो नेशंस हारे थे उनकी कॉलोनीज को कब्जाना शुरू कर दिया। कैपिटलिज्म में प्राइवेट ओनरशिप होती है तो सोसाइटी में जो इनइक्वालिटी है वो बढ़ने लगी। तो जर्मनी और इटली जैसे जो देश थे वो इतने ज्यादा साइडलाइन हो गए कि उनके अंदर एक अलग ही रेडिकल किस्म का नेशनलिज्म उठा और उस रेडिकल किस्म के नेशनलिज्म के चलते हिटलर जैसे और मुसोलिनी जैसे लीडर्स उठे और वो लीडर्स अब इन्हीं के खिलाफ लड़ रहे हैं। तो भाई जवाहरलाल नेहरू ने बोला कि देखिए ये जिस तरीके से लड़ाई कर रहे हैं हिटलर और मुसोलिनी, हिटलर तो भैया ज्यूस को गैस चैम्बर से बंद करके मार देता, तो जो तरीके थे वो बिल्कुल गलत थे। तो जवाहरलाल नेहरू साहब ने बोला कि भाई ये जो जर्मन्स और इटालियंस कर रहे हैं ये बिल्कुल सही नहीं है, लेकिन ये जो अंग्रेज को ये बोल देना कि अंग्रेज सही है ये भी बिल्कुल सही नहीं है। अरे भाई इंडिया का आप पार्टिसिपेशन कैसे कर सकते हो डेमोक्रेसी वर्सेस टोटलिटेरियन राज में, जब इंडिया में डेमोक्रेसी है ही नहीं। पहले तो आप इंडिया को फ्री करो। तो इंडिया ब्रिटेन की तरफ से इस जंग में उनके साथ तब लड़ेगा जब इंडिया खुद आजाद होगा। अरे जब इंडिया खुद ही आजाद नहीं है तो भाई आप कैसे हमसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम आपके खिलाफ लड़ें। फिर at the same time immediate civil disobedience movement की बात आई। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ ना तो सुभाष चंद्र बोस और बाकी सोशलिस्ट लीडर्स थे, उनका क्या बोलना था कि तुरंत एक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू करो, इन अंग्रेजों को उखाड़ फेंको। जवाहरलाल नेहरू बोले ना नहीं भाई ये सही नहीं है, एकदम से एक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू करना सही नहीं है। पहले सरकार से बात करते हैं, सरकार से निगोशिएट करने की कोशिश करते हैं, सरकार एक लिमिट तक हमारी बात नहीं सुनती है, फिर हम लोग अपने पे उतरेंगे। तो तीन व्यू पॉइंट्स निकल के आ रहे हैं। गांधी जी का अलग ही एक्सट्रीम व्यू पॉइंट है कि हम ब्रिटेन को सपोर्ट करेंगे, सोशलिस्ट और सुभाष चंद्र बोस साहब का अलग व्यू पॉइंट है, और इसके बीच की एक बैलेंस्ड अप्रोच दे रहे हैं कौन? जवाहरलाल नेहरू जी। एक समय ऐसा आया कि गांधी जी को लगा कि वो जो कुछ भी बोल रहे हैं ना वो कोई सुन नहीं रहा है, ठीक है। तो गांधी जी ने बोला कि चलो भाई अब मेरी बात कोई नहीं सुन रहा है तो मैं एक काम करता हूं, मैं नेहरू की पोजीशन को सपोर्ट करता हूं। तो गांधी जी ने यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू जी की सिचुएशन को सपोर्ट किया। और फाइनली जब कांग्रेस वर्किंग कमेटी का रेजोल्यूशन आया वर्धा नाम की जगह पे, तो फासिस्ट अग्रेशन को तो देखिए कंडेम करना ही था। इंडिया की तरफ से और खासकर कांग्रेस की तरफ से क्या स्टेटमेंट आया, इंडिया को आप एक ऐसे वॉर में पार्टी कैसे बना सकते हो जब इंडिया के खुद के पास डेमोक्रेटिक फ्रीडम नहीं है। आप ये बोल रहे हो कि हम ये फासिस्ट आइडियोलॉजी की पावर्स के अगेंस्ट लड़ रहे हैं, लेकिन आप क्या इंडिया को फ्रीडम दे रहे हो? तो भाई अगर आप ये प्रॉमिस देते हो कि इंडिया को आप फ्रीडम दोगे इस वॉर के खत्म होने के बाद, तो हम आपके साथ हैं। फिर कांग्रेस वर्क, ये जो कांग्रेस वर्किंग कमेटी के जो रेजोल्यूशन था, इसने क्या बोला कि ब्रिटेन अगर दुनिया भर में डेमोक्रेसी और फ्रीडम पाने के लिए लड़ रहा है तो ब्रिटेन को अपनी जो जो भी कॉलोनीज जहां पे वो इंपीरियलिज्म चला रहा है वहां पे फुल डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करे। क्या ब्रिटेन स्टैब्लिश करने वाला था? अरे ये लड़ाइयां ही हो रही थी इसीलिए कि अपनी अपनी कॉलोनीज को सेफगार्ड करना है। ओके, फिर कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने ब्रिटेन गवर्नमेंट को ये अल्टीमेटम दिया कि भैया आप अपने वार के एम्स को सून डिक्लेयर करिए और आप ये बताइए कि जब वॉर खत्म हो जाएगा तो इंडिया में डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स को किस प्रकार से लेके आया जाएगा। कुल मिला के कांग्रेस वर्किंग कमेटी के थ्रू, एक प्रॉपर गाइडलाइन के थ्रू इंडिया ब्रिटेन को यह बता रहा था कि आप हमारे यहाँ डेमोक्रेसी ले आइए और हम आपकी मदद करेंगे। लेकिन ऑब्वियस ही बात है गवर्नमेंट ये करने वाली थी नहीं। तो अब गवर्नमेंट का यहाँ पे एटीट्यूड निकल के आएगा। गवर्नमेंट का एटीट्यूड बिल्कुल ही निगेटिव था। 17 अक्टूबर को 1739 को एक स्टेटमेंट दिया लॉर्ड लिनलिथगो ने, जिसने कि देश को, हमारे देश के सोशल फैब्रिक को तोड़ने की कोशिश की। मुस्लिम लीग का सपोर्ट पाके जो प्रिंसिपैलिटीज थी, ठीक है, जो राजे रजवाड़े थे, उनका सपोर्ट पाके कांग्रेस को सेग्रीगेट करने की कोशिश कर रहा था यहाँ पे लॉर्ड लिनलिथगो। लॉर्ड लिनलिथगो क्या बोल रहा था? गवर्नमेंट ने किसी भी प्रकार से ये नहीं बताया कि जब वॉर खत्म हो जाएगा तब हम ब्रिटिश वॉर एम्स क्या होंगे। Refuse to define British war aims, मतलब यहाँ पे गवर्नमेंट ये बता ही नहीं रही थी कि कल की डेट में वॉर खत्म हो जाता है, हम जीत जाते हैं तो उसके बाद हम क्या करेंगे, ठीक है ना। ब्रिटेन बस ये बता रहा था कि देखिए हमारी तो मजबूरी है सेकेंड वर्ल्ड वॉर लड़ना, हमारे खिलाफ जर्मनी और इटली जैसी कंट्री ने अटैक कर दिया है तो क्या हम दब जाएं, हम इसलिए लड़ रहे हैं। तो यहाँ पे ब्रिटेन ने अपने वार ऑफ वर्ड्स को डिफाइन ही नहीं किया। दूसरा, ब्रिटेन ने बोला कि हम जो भी फ्यूचर अरेंजमेंट इंडिया में बनाएंगे वहां पे हम कंसल्ट करेंगे from the representatives of several communities, parties and interest in India and the Indian princes, और फिर ये देखेंगे कैसे एक्ट ऑफ 1935 को मॉडिफाई किया जा सकता है। अब देखिए, इंडिया की Indian National Congress complete independence मांग रही है और ब्रिटेन क्या बोल रहा है कि भैया जब वॉर खत्म होगा तो हम एक फ्यूचर अरेंजमेंट बनाएंगे और उस फ्यूचर अरेंजमेंट को हम सारी कम्युनिटीज, पार्टीज के साथ डिस्कस करके बनाएंगे, इंडियन प्रिंसेस के साथ डिस्कस करके बनाएंगे और इस डिस्कशन के आधार पे हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को बदलेंगे। मतलब हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को बदलेंगे और हम एक्ट बदलेंगे, मतलब हम आपको किसी भी तरीके की आज़ादी देने वाले नहीं है।
अभी के लिए ब्रिटेन ने क्या बोला कि हम एक कंसल्टेटिव कमेटी बना सकते हैं, तो इंडिया की गवर्नेंस से रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट है तो आप कंसल्टेटिव कमेटी से बात कर सकते हो। कुल मिला के यहाँ पे ब्रिटेन सरकार इंडिया को कुछ भी नहीं देना चाहती थी। उनका एक सीधा सीधी पॉलिसी थी कि इंडियन सोसाइटी को भाई अंदर से तोड़ दो, ठीक है। क्या है इनकी पॉलिसी ब्रिटेन की? To take advantage of the war to regain the lost ground from the Congress. मतलब कि इंडियन सोसाइटी को अंदर से तोड़ो, मुस्लिम लीग और प्रिंसेस का सपोर्ट लो और इस कांग्रेस को सेग्रीगेट करो, कांग्रेस के लीडर्स को उकसाओ। कांग्रेस के लीडर जब उकसेंगे तो वो गवर्नमेंट के साथ कन्फ्रंटेशन करेंगे और गवर्नमेंट वैसे ही वर्ल्ड वॉर टू के समय पे एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन को बोल के ड्रैकोनियन पावर्स अप्लाई कर चुकी थी, तो कहीं ना कहीं जब कांग्रेस हमारे साथ कन्फ्रंटेशन में आएगा तो हम कांग्रेस को पूरी तरीके से दबा देंगे और मुस्लिम लीग और बाकी जो इंडियन प्रिंसेस हैं वो तो हमारी साइड है ही नहीं। इनफैक्ट जब सितंबर 1939 में ये डिक्लेरेशन आया कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो चुका है, उससे पहले ही 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को बदल के सेंटर यानी कि ब्रिटेन की सरकार अपने पास बहुत सारी इमरजेंसी पावर्स ले चुकी थी प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स में। डिफेंस ऑफ इंडिया ऑर्डिनेंस आया, ऑब्वियसली बात है जब वॉर डिक्लेयर होगा तो डिफेंस ऑफ इंडिया ऑर्डिनेंस आएगा और उस डिफेंस ऑफ इंडिया ऑर्डिनेंस के चलते पूरी तरीके से देश के लोगों की सिविल लिबर्टीज को रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया था। मई 1940 में एक top secret draft revolutionary movement ordinance को प्रिपेयर किया गया ताकि कांग्रेस के ऊपर जबरदस्त स्ट्राइक करेंगे, कांग्रेस की कमर तोड़ के रख देंगे, ये गवर्नमेंट का प्लान था। और इसमें गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो एलाइड ट्रूप्स थे, देखिए जब जंग छिड़ी ना तो भाई एलाइड ट्रूप्स मतलब कि केवल ब्रिटेन के ट्रूप्स नहीं, ब्रिटेन की सपोर्ट करने वाले जितने भी लोग थे जैसे कि फ्रांस और बाकी कंट्रीज जो कि ब्रिटेन को सपोर्ट कर रही थी, उन्होंने अपने कुछ कुछ ट्रूप्स को अलग अलग अपनी कॉलोनीज में स्टेशन कर रखा था। तो फ्रांस की कॉलोनीज में भी एलाइड ट्रूप्स थे, इंडिया में भी एलाइड ट्रूप्स थे। तो ब्रिटेन ने यह बोला कि भाई कांग्रेस को एक लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी वाला देश दिखा के और हम ये दिखा के कि भाई ये जो कांग्रेस वाले हैं तो जापान को सपोर्ट कर रहे हैं, जर्मनी को सपोर्ट कर रहे हैं, एलाइड ट्रूप्स की मदद लेके हम इस कांग्रेस को पूरी तरीके से दबा देंगे। मतलब कि इंडियन सोसाइटी को अंदर से तोड़ देंगे, कांग्रेस को बिल्कुल ही डंडे मार मार के दबा देंगे। इसके लिए अगर हमको एलाइड ट्रूप्स की मदद की जरूरत पड़ गई तो उसकी भी मदद करेंगे, ये दिखा के कि ये जो कांग्रेसी हैं ये लेफ्टिस्ट हैं। तो ये था गवर्नमेंट का एजेंडा। हालाँकि पूरी तरीके से गवर्नमेंट इस एजेंडा में सक्सेसफुल नहीं हुई। इस एजेंडा को चला कौन रहा था? तो इस एजेंडा को चला रहा था ब्रिटेन में prime minister of Britain Winston Churchill और जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे ज़ेटलैंड। विंस्टन चर्चिल का रोल अगर आप देखना चाहते हो, देखिए एक नेटफ्लिक्स पे सीरीज है पीकी ब्लाइंडर्स करके। पीकी ब्लाइंडर्स में विंस्टन चर्चिल को दिखाया गया। पीकी ब्लाइंडर्स एक ऐसा वेब सीरीज है जो कि जो गैंग वॉर्स चलते थे ना आपके उस समय के इंग्लैंड में, उसके बे बेस्ड है ये पीकी ब्लाइंडर्स एपिसोड। तो वहां पे विंस्टन चर्चिल को दिखाया गया है, ठीक है। तो वो एक अलग चीज है, बस चर्चिल से मुझे याद आ गया तो मैंने आपको बता दिया।
कुल मिला के यहाँ पे एक चीज क्लियर हो गई। क्लियर क्या थी कि भैया ब्रिटिश गवर्नमेंट का कोई प्लान नहीं था इंडिया के ऊपर से अपना कंट्रोल हटाने का, ना ही वॉर के बाद वो इंडियंस को कुछ भी देने वाले थे। कांग्रेस उनके लिए एक दुश्मन बन चुकी थी। जब गांधी जी को यह बात रियलाइज हो गई कि भैया अंग्रेजों का कुछ ऐसा प्लान है, तो गांधी जी को आ गई गुस्सा। गांधी जी अंदर से ब्रिटिशर्स को सपोर्ट करना चाहते थे। गांधी जी को यह पता चला कि ये ब्रिटिशर्स तो सीधे ही सीधे हमारा उल्लू बांध रहे हैं। तो यहाँ पे गांधी जी क्या बोल रहे हैं, there is to be no democracy for India if Britain can prevent it. यानी अगर ब्रिटेन का बस चला कि इंडिया में डेमोक्रेसी ना आए, वो अपनी टोटलिटेरियन ताकत बना के रख सके, तो तब तक ब्रिटेन अपनी टोटलिटेरियन ताकत बना के रखेगा, वो इंडिया को किसी भी प्रकार की डेमोक्रेसी नहीं देगा। फिर भाई गांधी जी क्या बोल रहे हैं कि इंडियन नेशनल कांग्रेस देश की हर माइनॉरिटी की रक्षा करेगी, सिर्फ एक शर्त है कि वो माइनॉरिटी देश की आजादी के अगेंस्ट बात ना करे, वो माइनॉरिटी देश की आजादी के फेवर में बात करे। मतलब आप देश की आजादी के फेवर में बात करिए, आपके स्पेशल राइट्स का हम ध्यान रखेंगे, लेकिन अगर आप देश की आजादी के अगेंस्ट ही बोलने लगोगे तो हम आपके स्पेशल राइट्स का क्या ध्यान रखें। ये सब बातें यहाँ पे दोस्तों होने लगी। फिर आप देखिए एक मेजर डिसीजन आएगा, कांग्रेस मिनिस्ट्रीज रिजाइन कर देंगी। 23 अक्टूबर 1939 को 28 महीने के रूल के बाद कांग्रेस मिनिस्ट्रीज रिजाइन कर देंगी। क्यों? क्योंकि जो वाइसराय का स्टेटमेंट आया था फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स को लेके सही नहीं था। कांग्रेस ने बोला कि हम आपके वॉर एफर्ट को सपोर्ट नहीं करते और कांग्रेस मिनिस्ट्रीज ने रिजाइन कर दिया। अब यहां पे आती है एक debate, debate on the question of immediate mass satyagraha. लेकिन कहीं ना कहीं जो कांग्रेस के ज्यादातर लीडर्स थे उनका यह बोलना था कि भाई इमीडिएट सत्याग्रह लॉन्च करना सही नहीं है। जैसे ही अक्टूबर 1939 में लॉर्ड लिनलिथगो का स्टेटमेंट आया और future constitutional reforms Indian National Congress को लगे कि मिलने वाले हैं नहीं, तो आप देख ही रहे हैं कि जो सोशलिस्ट ग्रुप था जिसको लीड करते सुभाष चंद्र बोस जी, उन्होंने बोला कि सीधे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट छेड़ दो। गांधी जी और उनके बहुत सारे सपोर्टर्स और इवन नेहरू जी ने बोला कि भैया इमीडिएट मास सत्याग्रह एकदम करना सही नहीं है। उसकी कुछ वजहें थी। पहली वजह कि एलाइड पावर्स जिस कॉज के लिए लड़ रही थी वो कॉज सही था। दूसरा, कम्युनल सेंसिटिवनेस इंडिया में बहुत थी। ब्रिटेन की सरकार ने एक सोची समझी साजिश के तहत धर्म के नाम पे इंडियन सोसाइटी को तोड़ रखा था। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस को लग रहा था कि अगर हम एकदम से मास सत्याग्रह शुरू कर सकते हैं तो कम्युनल दंगे बढ़ा सकते हैं, और कम्युनल दंगे भड़काना बहुत आसान है। मंदिर में गाय मार के फेंक दो, मस्जिद में पिग मार के फेंक दो। फिर भैया lack of Hindu Muslim unity इस समय तक बहुत हो चुकी थी, कम्युनल राइट्स बहुत हो रहे थे, तो कांग्रेस को डर लग रहा था कुछ भी शुरू कर दिया और लोग आपस में एक दूसरे को काटने लगे तो क्या करेंगे। ओवरऑल कांग्रेस का जो ऑर्गेनाइजेशन था उसके अंदर भी बहुत सी फूटें, बहुत सी प्रॉब्लम आ रही थी और मास स्ट्रगल के लिए अभी भी प्रॉपर प्लेटफॉर्म तैयार नहीं था। कहीं ना कहीं मासेस भी एक स्ट्रगल के लिए तैयार नहीं थे। तो यहाँ पे ये बोला गया कि भाई पहले तो कांग्रेस को अपने आप को इंटरनली रीऑर्गेनाइज करना है, मासेस के बीच में जाके पॉलिटिकल वर्क करना है। कहीं ना कहीं जब तक निगोशिएशन से चीजें सॉल्व हो सके तब तक निगोशिएशन से चीजें सॉल्व करने की कोशिश करनी है। जनवरी 1940 में लॉर्ड लिनलिथगो का एक और स्टेटमेंट आया कि भैया वॉर के बाद इंडिया में ब्रिटिश की पॉलिसी है डोमिनियन स्टेटस लेके आना, लेकिन वो किस प्रकार का डोमिनियन स्टेटस है इसके ऊपर कोई भी क्लैरिटी नहीं दी गई। फाइनली हम लोग आगे चलते हैं, इलाहाबाद में पहुंचते हैं। इलाहाबाद में नवंबर 1939 में कांग्रेस वर्किंग कमेटी की एक मीटिंग हुई और वहां पे एक रेजोल्यूशन पास किया कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने। क्या बोला इस रेजोल्यूशन में? The course of war and the policy pursued by the British and the French governments, and in particular the declaration made on the behalf of the British government in regard to India, seems to demonstrate that the present war, like the World War of 1914-18, is carried on for imperialist end and the British imperialism is to remain entrenched in India. फिर उसके आगे क्या बोला जा रहा है? With such a war and with this policy, the Congress cannot associate itself and it cannot countenance the exploitation of Indian resources to dissent. मतलब कि इलाहाबाद में नवंबर 1939 में कांग्रेस वर्किंग पार्टी की समय पे एक रेजोल्यूशन पास हुआ। रेजोल्यूशन में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने बोला कि ब्रिटिश और फ्रेंच गवर्नमेंट जिस तरीके से वॉर में अपनी पॉलिसी को चला रहे हैं, जिस तरीके से ये इंडिया की डिमांड्स को नहीं सुन रहे हैं, जिस पैटर्न से इस वॉर को लड़ा जा रहा है, एक चीज तो बिल्कुल क्लियर है कि भैया कहीं ना कहीं जिस ऑब्जेक्टिव से वर्ल्ड वॉर ऑफ 1914 टू 1918 लड़ा था ब्रिटिश सरकार ने, उसी तरीके से ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर लड़ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आगे आने वाले समय में ये चीज पता चल रही है कि भैया ब्रिटिश इंपीरियलिज्म इंडिया में खत्म होने वाला नहीं है और इंडिया और इंडियन नेशनल कांग्रेस अपने रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट नहीं होने देगा। तो यहां पे एक टसल की स्थिति बनती नजर आ रही है। फिर यहां पे इंडियन नेशनल कांग्रेस ने बोला कि हमारा फाइनल एम है कि हमको इंडिपेंडेंस चाहिए ही चाहिए और हमारे पास ये राइट है कि हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन को एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के थ्रू बनाएंगे। ये सब बातें यहां पे बोली गई। ओके, तो ये सब चीजें थी दोस्तों। फिर आता है रामगढ़ सेशन। रामगढ़ सेशन हुआ मार्च 1940 में। मौलाना अबुल कलाम आजाद इसके प्रेसिडेंट थे। ओके, अब देखिए यहां पे एक चीज तो क्लियर हो चुकी थी कि अंग्रेजी सरकार बात सुनने वाली है नहीं। तो अब अगर अंग्रेजी सरकार बात सुनने वाली नहीं है तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के पास क्या ऑप्शन है? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के पास ऑप्शन ये है कि हम अंग्रेजी सरकार के अगेंस्ट लड़ेंगे, उनके खिलाफ एक जंग सी छेड़ देंगे। बट प्रॉब्लम ये कि जंग किस तरीके की होगी, क्या फॉर्म होगा इस जंग का? तो भैया अंग्रेजी सरकार के अगेंस्ट एक ऑर्गेनाइज्ड रेजिस्टेंस हम कैसे चालू करेंगे, इसका फॉर्म और टाइमिंग डिसाइड करने की अथॉरिटी दी गई किसको? गांधी जी को। लेकिन आप यहां पे देखिए गांधी जी के ऊपर यह डिसीजन छोड़ दिया गया, क्योंकि अभी भी पूरे देश में एक मास लेवल पे किसी भी मूवमेंट को लीड कर पाना ये केवल गांधी जी के बस की बात थी। गांधी जी अभी एक ओवरऑल मास मूवमेंट के फेवर में अब भी नहीं थे। अभी भी मार्च 1940 आ गया और गांधी जी मास मूवमेंट के फेवर में नहीं है। लेकिन यहां पे नेहरू साहब प्ले में आएंगे। नेहरू साहब यहां पे बोलेंगे कि देखिए भाई, कहीं ना कहीं कंप्लीट इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया की जो डिमांड है ना, वो हमें करनी ही पड़ेगी। ओके, तो ब्रिटिश वॉर एफर्ट के अगेंस्ट हम बिल्कुल साइलेंट नहीं रह सकते।
तो अब गांधी जी को लगा कि भैया कहीं ना कहीं गांधी जी का ये जो रिलैक्स्ड स्टैंड था ना कि वो ब्रिटेन की तरफ काम कर रहे थे, मतलब ब्रिटेन के वॉर एफर्ट्स को सपोर्ट कर रहे थे, गांधी जी को लग गया था कि भाई कहीं ना कहीं वो अपने व्यू पॉइंट में आइसोलेट हो रहे हैं। और कहीं ना कहीं नेहरू जी भी बोल रहे थे कि भाई देखिए, अगर हम शांत रहते हैं, अगर हम कुछ नहीं करते हैं, तो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली हम ब्रिटेन के वॉर एफर्ट्स को सपोर्ट कर रहे हैं। जब तक हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं मिलती तब तक हम ब्रिटिश वॉर एफर्ट्स को सपोर्ट नहीं कर सकते। अब यहाँ पे एक तरफ सुभाष चंद्र बोस साहब भी थे और सुभाष चंद्र बोस साहब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को वायलेंट तरीके से चला के ब्रिटेन के वॉर एफर्ट्स को इस्तेमाल करके इंडिया की इंडिपेंडेंस के लिए बहुत, आप कह सकते हो, प्रोएक्टिवली काम कर रहे थे सुभाष चंद्र बोस साहब। तो यहाँ पे बहुत सारे फैक्शंस बनते नजर आ रहे थे। एंड में इस रामगढ़ सेशन में यह डिसीजन लिया गया कि नहीं भाई, कहीं ना कहीं इंडिया को कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए ही चाहिए, और इंडिया की कंप्लीट इंडिपेंडेंस डोमिनियन फॉर्म में नहीं आएगी, किसी भी प्रकार का इंपीरियल स्ट्रक्चर इंडिया में नहीं होना चाहिए। कांग्रेस के रेजोल्यूशन ने, कांग्रेस के रामगढ़ रेजोल्यूशन ने एक बात बोली कि देखिए भाई, इंडिया में जो सोवरेनिटी है ना, ये सोवरेनिटी पीपल के पास रहेगी, ओके, और ये सोवरेनिटी केवल ब्रिटिश रूल जगहों पे नहीं, प्रिंसली रूल स्टेट्स में भी। ये जो प्रिंसली स्टेट्स थे दोस्तों, प्रिंसली स्टेट्स में राजा रजवाड़ों का राज चलता था। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने ओपनली कहा, भले ही राजे रजवाड़े कितने भी साल पे यहाँ पे राज कर रहे हो, लेकिन अब राजे रजवाड़े ऑन बिहाफ ऑफ पीपल ही राज कर सकते हैं। यानी कि सोवरेनिटी अगर एक्सरसाइज होगी स्टेट की तो लोगों के द्वारा ही एक्सरसाइज होगी। और कहीं ना कहीं बोला गया इस रामगढ़ रेजोल्यूशन के थ्रू कि इंडियन नेशनल कांग्रेस अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च करेगी। यानी जब इंडियन नेशनल कांग्रेस को लगेगा कि ऐसी सर्कमस्टांसेस बन गई हैं कि हम एक मास स्केल पे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च कर सकते हैं तो हम कर देंगे। कहीं ना कहीं लोगों में उत्साह जलाने के लिए कि भाई इंडियन नेशनल कांग्रेस बहुत जल्दी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च करेगा अंग्रेजों के अगेंस्ट, इसलिए एक डिक्लेरेशन किया गया, एक डेट नहीं दी गई। अब यहाँ पे भैया एक और डिक्लेरेशन आ रहा है, वो है पाकिस्तान रेजोल्यूशन। एक तरफ देश की आजादी की बात हो रही है, दूसरी तरफ पाकिस्तान। मुस्लिम लीग का सीधा फंडा था, हमको आजादी मत दो चलेगा, हमको हमारे अलग मुस्लिम वाले इलाके दे दो, अंग्रेजों का रूल से हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सीधा एजेंडा था मुस्लिम लीग का। उनको यह था कि हमें मुस्लिम्स वाले इलाके अलग कर दो, अंग्रेजों की गुलामी हम कर लेंगे, ठीक है। तो मुस्लिम लीग ने एक रेजोल्यूशन पास किया और ये बोला कि जो ज्योग्राफिकल कंटीजियस एरियाज हैं, यानी आज का प्रेजेंट डे जो बांग्लादेश है और आज का जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान है, जिसको उस समय पे आज़ादी के बाद वेस्ट पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान बोला गया, तो उन्होंने बोला ईस्ट और वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट में और ईस्ट में ये जो कंटीजियस इलाके हैं ना जहां पे मुस्लिम्स मेजॉरिटी में, इनको इंडिपेंडेंट स्टेट बना दीजिए, और जहां जहां पे मुस्लिम्स माइनॉरिटी में उनको आप एडिक्वेट सेफ गार्ड दीजिए। तो ये पाकिस्तान रेजोल्यूशन था जो लाहौर में लिया गया था मार्च 1940 में। तो ये देश को पूरी तरीके से तोड़ने में आमादा थे। यहाँ पे मैं वीडियो खत्म कर रहा हूँ, अगली वीडियो में बात करेंगे हम लोग अगस्त ऑफर के बारे में। Thank you for watching friends, I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। चैनल को लाइक और शेयर किए बिना मत जाना।